मेश आज के दिन आप पर लक्षमी जी की कृपा दृष्टी है ऐसा गणेश जी कहते हैं विवाहत सुकों को जीवन साथी मिलने का योग है वियापार में लाभ होगा परियतन का आयोजन कर पाएंगे परंतु मध्यान के बाद मानसिक कागरता में आपको कमी दिखाई देगी स्वास्थ भी बिगर सकता है ब्रिशब आज आप किसी भी प्रकार के मानसिक भार से मुक्त हो जाएंगे और गणेश जी के आसिरवाद हैं शारिरिक रूप से भी आपका स्वास्थ अच्छा रहेगा व्यावसाय में भी आपको यश मिलेगा आपके कारे की सराहना होगी और उपरी अधिकारी आप पर प्रसन रहेंगे मिथुन आपका आज का दिन मिश्र फल दाई रहेगा ऐसा गणेश जी कहते हैं स्वास्थ में भी कुछ उतार जरहाव आएगा व्यावसाय क स्थल पर भी उपरी अधिकारी गण अपरसन नता से आपको व्यग्र कर सकते हैं धन का व्यए अधिक होगा व्यापार में भी वातावरण अनुकूल रहेगा धन की प्राप्ती होगी करक आज के दिन मन को शांत और प्रफुलित रखने के लिए इश्वर का नाम स्मरन आध्यात्मिक पठन की प्रबिर्ती ही एक मात्र उपाय है ऐसा गणेश जी कहते हैं क्रोध को वश में रखियेगा अनैतिक कृत्यों और नकारात्मक विचारों से दूर रहेगा धन की तंगी रहेगी सिंग आज आपको मनुरंजन से भरपूर साधन उपलब्ध होंगे ऐसा गणेश जी कहते हैं जिससे आप मित्रों और सनेही जनों के साथ आनंद लूटेंगे साथ में प्रयटन की भी संभावना है परंतु मध्यान के बाद अधिक विचारों के कारण मानसिक रूप से आप ठक जाएंगे कन्या आज का दिन आपके लिए गणेश जी शुभ बताते हैं कारे सफलता मिलने से आज आप आनंदित रहेंगे आपकी यश कीरती में भी बृधी होगी परिवार का वातावरन भी अनुकूल रहेगा जिससे शारिरिक और मानसिक रूप से आप प्रफुलिता और स्वस्तथा का अनभव करेंगे तुला लेखन कारे और स्रिजनात्मक प्रविर्थियों के लिए आज का दिन शुभ है ऐसा गणेश जी कहते हैं बौधिक चर्चा में लाब लेने के लिए भी आज आप सोच सकते हैं बौधिक चर्चा में भाग लेने के लिए हुए कारे में आपको सफलता मिलेगी यश और किर्ती में विर्धी होगी रिशिक आज जिद्धीपन छोड़ देने के लिए गणेश जी आपको सूचित करते हैं भावुकता प्रसनियम रखने से मानसिक व्यगरता का अनुभव कम होगा वित्तिय मामलों का आयोजन होगा मध्यान के पश्यात विचारों में शिग्र परिवर्तन आएंगे नए काम की शुरुवात न करें बौधिक एवं तारकिक कारे करें यात्रा प्रवास टालें धनू दिन के समय में आज आपका मन प्रफुलित रहने से मानसिक रूप से एकदम हलके फुलके होने का अनुभव होगा आज भागे विर्धी का योग है परन्तु मध्यान के बाद कुछ अधिक ही समवेदन शीलता का अनुभव करेंगे मानसिक रूप से व्यगरता रहेगी जमीन, मकान, वाहन, आदी का सौदा समभल कर कीजिएगा मकर आज धार्मिक विचारों के साथ साथ धार्मिक कारियों में खर्च भी होगा अधिक वाद विवाद से परिवार का वातावरन कलुशित न हो इसका ध्यान रखियेगा परिवार जनों को आप से मन दुख और असंतोश रह सकता है फिर भी मध्यान के बाद आपका मन चिंता मुक्त रहेगा आज भाग विर्धी की योग है आज आपका मन प्रफुलित रहेगा ऐसा गणेश जी कहते हैं गहन चिंतन शक्ती और अध्यात्मिक्ता दोनों में आपका मन डूबा रहेगा नकारात्मक विचारों को मन से निकाल देने की गणेश जी सलाह देते हैं वानी पर संयम रखियेगा अना पेक्षिक धनव्याय से संभल कर चलिएगा आज फिर भी निर्ने शक्ती का अभाव रहेगा मीन किसी के साथ धन से संबंधित विवहार न करने की तथा किसी के विवाद में न पढ़ने की गणेश जी सलाह देते हैं मन एकागर करने का प्रयास कीजिएगा आज खर्च पर संयम रखना होगा स्वजनों के साथ मन दुख होने के प्रसंग बनेंगे मध्यान के बाद आपके स्वास्थ में सुधार होगा मांसिक रूप से आपको स्वस्ता का अनुभव होगा